हेलो दोस्तों, अगर आप फार्मा की दुनिया में आ चुके हो तो आप लोग जानते हो इस फार्मा दुनिया का one of the most prestigious job है ड्रग इंस्पेक्टर। मैं मेघा मोली मैं स्वागत करती हूँ आप लोगों को Udit Pharmacy में, और हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं navigating the path to become a drug inspector, मतलब ड्रग इंस्पेक्टर कैसे बनना है उसी के बारे में है आज का पूरा वीडियो। बिना देरी के शुरू करते हैं आज का वीडियो जल्द से जल्द। पहले हम देख लेंगे ड्रग इंस्पेक्टर कौन है। ड्रग इंस्पेक्टर वही पर्सनल है या फिर वही लोग हैं जो ड्रग का सेफ्टी, यूटिलिटी और कंसिस्टेंसी चेक करते हैं। मतलब वो वो पर्सनल है जो इंश्योर करते हैं जो ड्रग हमारे पास आ रहे हैं या फिर हम तक या फिर कॉमन मैन तक पहुंच रहा है, वो ड्रग एकदम सेफ है कि नहीं, उसका क्वालिटी एकदम कंट्रोल्ड है कि नहीं, वो एकदम बेस्ट फॉर्म में है कि नहीं। तो चलिए पहले जानते हैं इस ड्रग इंस्पेक्टर्स का रोल क्या है सोसाइटी में। तो role of drug inspector यही है कि वो सेफगार्ड करते हैं पब्लिक हेल्थ को। इनका बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, जैसे कि ये मॉनिटर करते हैं जो ड्रग मैन्युफैक्चर हो रहा है वो सही तौर तरीके से मैन्युफैक्चर हो रहे हैं कि नहीं, ये जो ड्रग डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है डिफरेंट रिटेल शॉप्स में, ये डिस्ट्रीब्यूशन में कोई ऐसा प्रोसेस नहीं हो रहा है जिसमें ड्रग्स ख़राब हो सकते हैं, या फिर इस ड्रग का जो क्वालिटी है ये सेफ है कि नहीं, वो भी मॉनिटर करते हैं ये ड्रग इंस्पेक्टर्स। ये इंश्योर करते हैं कंप्लायंसेस को, मतलब ये मॉनिटर करते हैं रेगुलेटरी स्टैंडर्ड्स, मतलब जो ड्रग आते हैं उसका जो स्टैंडर्ड्स, प्रोटोकॉल्स एंड प्रोसीजर्स है वो ठीक ठाक से मेंटेन हो रहे हैं कि नहीं। और ये इंस्पेक्ट करते हैं और इन्वेस्टिगेट करते हैं सैंपल कलेक्ट करके कि जो ड्रग बना वो ड्रग में सारे चीज़ें परफेक्टली है कि नहीं, और इन्वेस्टिगेट करते हैं कि सबस्टैंडर्ड या फिर काउंटरफेट ड्रग, मतलब नकल ड्रग्स जो है ये नहीं मार्केट में आ रहे हैं। तो ड्रग इंस्पेक्टर ये सारा काम करते हैं। अब देख लेंगे ये ड्रग इंस्पेक्टर बनने के लिए हमारे पास क्या-क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए। बैचलर्स डिग्री होना चाहिए फार्मास्यूटिकल साइंस या फिर केमिस्ट्री या फिर माइक्रोबायोलॉजी या फिर मेडिसिन में कोई रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी में। और जो एज लिमिट होता है ये 21 टू 35 इयर्स तक होता है। और state to state drug inspector का जो eligibility criteria है ये वेरी करते हैं। कुछ कुछ स्टेट्स ये चाहते हैं कि ये ड्रग इंस्पेक्टर जो है इनके पास कोई इंडस्ट्रियल एक्सपोजर हो, कुछ कुछ लोग ये चाहते हैं इन, इन लोगों के पास 5 से 6 साल एक्सपीरियंस हो। तो ये स्टेट टू स्टेट वेरी करते हैं।
अब हम लोग देख लेंगे क्या-क्या Essintial skills होना चाहिए ड्रग इंस्पेक्टर बनने के लिए। पहले हम देख लेंगे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया होना चाहिए कि ड्रग इंस्पेक्टिंग या फिर ड्रग मैन्युफैक्चरिंग के बारे में इन लोगों को नॉलेज होना चाहिए और क्वालिटी ड्रग के बारे में इन लोगों को नॉलेज होना चाहिए। इन लोगों के पास कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छा होना चाहिए और इन लोगों के पास एथिकल और एनालिटिकल स्किल्स भी होना चाहिए जो कि इंटीग्रिटी और क्रिटिकल थिंकिंग से इंस्पेक्शन कर सके। अब देख लेंगे recruitment process में क्या-क्या है। पहले क्या होता है कि ऑफिशियल वेबसाइट्स होता है पीएससी और यूपीएससी का, इधर नोटिफिकेशन रिलीज किया जाता है और इस नोटिफिकेशंस के हिसाब से हमें एप्लीकेशन फॉर्म को भरना होता है जो कि ऑनलाइन ही मिल जाते हैं। इसके बाद होता है कि रिटन एग्जामिनेशन, जिस रिटन एग्जामिनेशन में pharmacology, pharmacy, pharmaceutical chemistry, drug acts and laws, ICH guidelines के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। इसके बाद अगर आप रिटन एग्जामिनेशन क्लियर करते हो तो आपके इंटरव्यू के लिए बैठना होगा और इंटरव्यू में कैंडिडेट्स नॉलेज, एप्टीट्यूड और सूटेबिलिटी ऑफ the role जज किया जाता है और लास्ट में होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जिसके बाद आप ड्रग इंस्पेक्टर के लिए रिक्रूट हो सकते हो। अब देख लेंगे Application process में क्या होता है कि जैसे कि मैंने बोला पीएससी और यूपीएससी का वेबसाइट में इसका नोटिफिकेशन आता है, ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको भरना होता है, उसके बाद एप्लीकेशन फ़ी डालना होता है स्पेसिफिक टाइम पीरियड के अंदर। अब कैसे प्रिपरेशन करना है इस रिटन एग्जाम के लिए, तो syllabus को अच्छे तरीके से जानना होगा, प्रैक्टिस करना होगा प्रीवियस ईयर्स पेपर्स को और जो मोड ऑफ एग्जाम होता है इसको अच्छे से जानना होगा। इधर एग्जाम सीबीटी मोड में नहीं होता है, रिटन फॉर्म में होता है, जिसमें ओएमआर शीट में आपको भरना होता है। इसके लिए आप बहुत सारे टेक्स्ट बुक या फिर ऑनलाइन रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर सकते हो अपना प्रिपरेशन के लिए। और ड्रग रेगुलेशन और इंडस्ट्री प्रैक्टिस आपको अगर होगा तो ये आपके लिए एडेड एडवांटेज है। और बहुत सारे सेमिनार्स, वर्कशॉप्स अगर आप कर रहे हो ये इंडस्ट्री ड्रग मैन्युफैक्चरिंग के रिलेटेड तो आपके लिए ये हेल्पफुल हो जाएगा। और अगर आपके पास हायर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो ये आपके लिए ही बेहतर होगा। अब देख लेंगे इंटरव्यू राउंड में क्या-क्या होता है। पहले सेल्फ इंट्रोडक्शन होता है, जिधर आपको आपने खुद के बारे में थोड़ा सा बताना होता है, इंडस्ट्री में आपने क्या-क्या सीखा वो उसके बाद बताना होता है। और मॉक इंटरव्यूज होता है जिसको दे सकते हो आप, यूट्यूब में मिल जाएगा आपको, या फिर आप कोई भी ऑनलाइन इंस्टीट्यूशन से मॉक इंटरव्यू ले सकते हो। अब लास्ट में आ जाता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जिधर आपका सारे डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे, जैसे कि educational certificates, identity proof and more. और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपको एक डेट दिया जाएगा जिस डेट पे आपका रिक्रूटमेंट होने वाला है।
अब लास्ट में हम देख लेंगे Drug Inspector एक बहुत ही प्रेस्टिजियस जॉब है और अगर आपके पास सारा क्वालिटीज़ है ड्रग इंस्पेक्टर बनने का तो आप ये प्रोफेशन के लिए ज़रूर जाए, क्योंकि ये इंश्योर करते हैं पब्लिक हेल्थ और सेफ्टी को। और अगर आपके पास एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो आप अच्छे से प्रिपरेशन लीजिए और ड्रग एक्ट और लॉ के बारे में आप अप टू डेटेड रहिए और ये थोड़ा सा स्टेप्स फॉलो करके ही आप बन सकते हो एक प्रेस्टिजियस ड्रग इंस्पेक्टर ऑफिसर। आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर कीजिए वीडियो को और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए अगर आपको कोई क्वेश्चंस है तो। अगर आप डी फार्म के फर्स्ट ईयर में हो तो Udit Pharmacy ने आप लोगों के लिए लाया video lecture course at a very nominal price, that is 1499। इधर आपको मिल जाएगा recorded classes, live classes with doubt session, e book PDF notes, chapter wise exercise, chapter wise test, live chat और सारे सुविधाएं आपको मिल रहे हैं हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में। पूरा पांचों सब्जेक्ट का syllabus कवर होने वाला है। और अगर आप सेकेंड ईयर में हो तो आपके लिए सेम प्राइस में कुछ ऐसे ही लेकर आया है Udit Pharmacy. इधर आपका पूरा सिक्स सब्जेक्ट्स कवर हो रहे हैं, तो बिना देरी के जल्द से जल्द ऑर्डर कीजिए। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपको हार्ड कॉपी स्टडी मटेरियल ही काफ़ी है, आपको वीडियो लेक्चर कोर्स का ज़रूरत नहीं है, बस 999 में आपको मिल रहे हैं पांचों बुक्स, वो भी आपके लोकेशन में free delivery with theory and model paper. और अगर आप डी फार्म का एग्जिट एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप लोगों के लिए Udit Pharmacy ने लाया एमसीक्यू ऑफ ऑल सब्जेक्ट्स का टेस्ट सीरीज और इधर आपको मिल जाएगा unlimited attempts and according to PCI syllabus बस 499 में। तो लेट किस बात की, जल्द से जल्द ऑर्डर कीजिए और लीजिए ये सारे सुविधाएं जो Udit Pharmacy ने आप लोगों के लिए लाया। मिलते हैं अगले वीडियो पे।